नमस्कार साथियों, न्यूज किलिक में हम आपका स्वागत करते हैं, सीरिया से हमेशा रूलाने वाली खबरे आती हैं, लेकिन कभी खबरे जब मरहम लगाने वाली हों, तो उस पे भी चर्चा करना चाहिए, तो आज हम से सीरिया संघर्ष पर बात चीच करने के लिए हैं, अ उस पूरे जो भी पक्षकार हैं अमेरिका के, उन सारी चीजों को लेकर आप कैसे देखते हैं, देखिए ये तो टर्की बहुत दिन से कह रहे थे, कि हम जो आफरीन से बात की जो इलाका है, रोजावा कैंटॉन के नाम से, कुर्दिश वहाँ पर उसको घोशना किये हैं, कि तो ये इनकी कई महिनों से बातचीत चल रही है, और अमरीका ने कहा कि नहीं, आप मत करिये इसको, हम इसको सम्हाल रहे हैं, हम कुर्दिश फोर्स के साथ हैं, तो एक तरह से कुर्दिश फोर्स को उनको वो कवर दे रहे थे, तीन साल पहले आपको याद होगा, टर्म ते क आता हम सीरिया से फोर्सिस विड्रॉआ कर रहे है, अभी तक चिए नहीं है, तो टरॉम के मताबिक, उनका जो स्टेटमेट है उसके मताबिक, हमारा सीरिया भी इस तरह से रहने का मक्सद क्या है, आईसी था वो तो खतम हो गया, हलाकि उन्होंने खतम नहीं किया, उसको तो है तो हम क्यों करें तो एक तरह से सीरिया से विड्रॉल अमरीका का इसका सबूत है कि सीरिया में और बहुत ज्यादा अमरीका का लग नहीं रहा कि डाल गलेगा तो इसलिए वह वहां से उस जगह से वह धीरे-धीरे शायद फोर्स हटा लेंगे अभी यूफरिटिस की इस्टर्ण बाद जो सीरिया का जो पार्ट है जिस पे तेल और गैस है वो अभी भी HDF के साथ सरकार के साथ है सरकार के साथ नहीं है HDF effectively कुर्दिश लेंड है कुर्दिशी उसके नेट्रित्व करते हैं और यह अमरीका की चट्रचाय में ही यह लोग यहां पर अभी इस वक्त है नहीं तो सीरियन सरकार के कबजे में अब तक ही होता अगर अमरीका का इस तरह समर्थ नहीं होता तो यह क्या अब इसके बाद अमरीका हट जाएगा वो देखने की बात है तुर्किश फोर्सेस की अगर इस इलाके में वो आते हैं तो बहुत देर तक कुर्दिश ताकत जो है इनकी अपने जो भी ताकत है उसके लेकर बहुत दिन लड़ नहीं सकते पहले भी आफरिन के यहां पर यह हुआ था उस लड़ाई में हमने देखा था कि कुर्दिश फोर्सेस कुछ हफते तक उसको इसका विरोत करते रहे इसके बाद उनको हटना पड़ा पीछे हटना पड़ा यहां पर भी मैं नहीं समझता हूँ कि टर्किश सामरिक शक्ति के स यह मकाबला कर पाएंगे क्योंकि अगर उपर से हुआय जहां जो की इस वी प्रोटेक्शन नहीं होगी आर्टिलरी नहीं होगी टैंक्स वगरर उनके पास हैं नहीं तो बहुत देर तक तर्किश आर्मी के साथ मकाबला करना उनके लिए संभब नहीं है अब वो क्या भरुसा नहीं है किसी को क्या इसके बाद वो और आगे बढ़ेंगे क्या इसमें वो जो सिरियन refugees है जो काई काफी कुछ हद तक वो ISIS की sympathizer भी भी हो सकते उनको हम बसाएंगे वहां की जो demography है उसको बदलने की कोशिश करेंगे इसको समझ अभी तक नहीं आ रहा है क्या होगा क्या पर तर्की के ये धंकी जो है इसका एक पहलू तो ये है दूसरा पहलू है कि अमरीका खुद समझ रहा है कि सीरिया में और बहुत ज्यादा कुछ बचा नहीं है उनके लिए तो वहां ओ जो एक जो स्थिती थी उस पे परिवर्टन होने की भी काफी संभाबना इस वक्त है लेकिन सीरिया संगहर्ष में रसिया भी बहुत बड़ी भूमिका नहीं बाता है तो उसको अगर पक्चकार के तोर पर सामिल कर लेते हैं उस संगहर्ष में तो कैसी स्थिती बनती दिख रहे हैं देखे रश्या सीरियन सरकार को अपने जो जमीन आईसिस अल्काइदा फोर्स के पास था उनसे उसको मुक्त करने में काफी मददगार है इसलिए उनके अपने जो एर फोर्स है उसको इसको इस्तवाल किया एर अम्रेला दिया है और इसके जरिये उन्होंने सीरियन सरकार को मदद किया है सिरिया का ज्यानतर इलाका को मुक्त करना अब बच गया है कुछ पॉकेट्स उसमें इडली बेक है जो तर्की की बॉर्डर के लगवा इलाका है और बचा आपका जो भी बात कर रहे थे इफरिटिस के इस्ट में जो है वो जो अब इस वक्त एजडिया फोर्सेश यह तो कुर्दिश लेड फोर्सेश के पास है तो यहां पर रश्या की भूमी का इस पे दो चीजों पे रही एक तो है एर कवर देना दूसरी बात है इसरेल और अमरीका की एर शक्ति को सीरियन सरकार की खिलाब इस्तमाल ना होने देना अग तर्किश की फोर्सेश की भी एर फोर्स को इस पे ना कोई रॉल प्लेय करने देना और तीसरी यह भी उन्हों ने और भी किया है को उनकी आमस वगएरा दिया है रेडार दिया है यह सब देखे एक तरह से साथ ekौश कॉर्छ और साय हो सीरियल अरभ आर्मी ज 1 सरकारी फोर्सेश को उन रटर्ट इलाका सीरिया को उनके हाथ पे नहीं था तो रश्या की इस भूमी का जो सीरिया में है ये कम नहीं होने वाला है और इसको देखते हुए सिर्फ टर्की नहीं दूसरे जो शक्तिया हैं वहाँ इलाके में तो उनको भी लग रहा है कि रश्या इन सब चीजों में एक प्लेयर है जो ये कुछ नबै के दशक के बाद वो प्लेयर के रूपे वेस्ट एश्या में नहीं थे तो इस इलाके में फिर उन्होंने एक प्लेयर की रूप में उभर के आये हैं तो रश्या अस्ताना जो पीस اकौर्ड की बातचीत चल रही है जिस पे इरान शामिल है टर तरकी cioè की जिम्धारि थी इडलिप में जो फोर्सेस है जो की आइशिस के साथ या अल्कवेदा के साथ है उनको काबू में करना उनको निरःस्ट करना उनकी जिम्धार थी उओ अभी है तो उस पे क्या रश्या की भूमी का होगा देखनी की बात है रश्या एक टाइट ट्रोप वाक इस वक्त करने के लिए मजबूर होंगे सीरिया और टर्की के बीच में और अमरीका हट जाने से एक हिसाब के कह सकते हैं जो चेस का बोर्ड है वो फिर से सजाया गया है हमें द बहुत दिरकाली काओधे में देखें तो अमेरीका इस तिदिक को कैसे देख रहा है अमरीका ट्रम्प के अंडर में लगता है कि उसको यह चीज समझ में आ रही है कि अगर बहुत ज्यादा हम इस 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 इलाके में उलज जाएंगे तो हमारा नुकसान होगा हम इससे कोई स के दमक्ष नहीं कर पारहे हैं जो कहता है श्रोथ के खिलाफ वो जाने की कोशिश कर रहे हैं श्रोथ इस वक्ष दूसरे तरफ है तो यह तो एक बात है पर अमरीका सीरिया से हट जाने का बतल नहीं रीजन से हड़ जाएगा सीरिया में भी अलतनाफ में अभी उनकी बेस है अभी भी यूफरिटिस के इस्ट में उनकी सोल्जर्स और आर्मेमेंट्स है अभी भी वहां पर वो क्या भूमिका अदा करेंगे देखने की बात है पर मुझे लगता है सीरिया और उसके साथ साथ इराक दो जगह इनका क्या भूमिका होगा ये वाच करने वाली है क्योंकि इराक, इरान, साओधे अरियविया के जो बातचीत चल रही है उससे अगर कोई पीस अकॉर्ड निकलता है जिस पर येमिन कभी जिसका उसका फ होगा जो रश्या बहुत दिन से कह रही है उस पर तर्की भी शामिल होगा तो इस रीजनल प्रॉसस अगर होगा तो अमरीका की जो एक कहते है न बंदर मांट करने वाली राजडीत रही है लोगों के लड़ा के बीच पे बंदस्ता करने की जो भूमिका रही है ये घटेग है अमरीका के जो राजडीती रहा है इसमें लोगों को उलजा के रखना तनाव में रखना ताकि बीच बिचाओ करके वो अपना आधि पत्वे इस इस इलाके में जमा सके तो बुझा लगता है कि ये जो है इस वक्त कमजोर होने वाला कमजोर पक्ष हो रहे है धीरे धीरे पर देखने की बात है, एक दिन में क्या होगा बताना बड़ा मुश्किल है. शुक्रिया इस विसाबर हम से बात्चित करने के लिए, आप देखते हैं नियूश्क्लिक.